Hello students, hi everyone. चलो बच्चों, हमारे Thermodynamics के डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, बातचीत करते हैं Second Law of Thermodynamics की। देखो बच्चों, जब मैंने Thermodynamics चैप्टर स्टार्ट किया था तो पहले हमने बातचीत की बेसिक पैरामीटर ऑफ Thermodynamics, मतलब कि थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम क्या है, सराउंडिंग क्या है, वेरिएबल क्या है, इक्विलिब्रियम क्या है। उसके बाद फिर हमने समझा जीरोथ लॉ, then हमने बातचीत की थी फर्स्ट लॉ के बारे में। फर्स्ट लॉ में डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस की बातचीत की, काफ़ी सारे हमने न्यूमेरिकल्स को भी अटेम्प्ट किया कि कैसे कैसे क्वेश्चंस हमारे फ्रेम हो सकते हैं। आज के इस लेक्चर में बच्चों हम बातचीत करेंगे सेकंड लॉ के बारे में। सबसे पहले तो हम statement of Second Law of Thermodynamics की बातचीत करेंगे, फिर इसके एप्लीकेशंस पर बातचीत करेंगे और कैसे न्यूमेरिकल हमारे आने वाले हैं वो पूरा कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करेंगे। तो देखो बच्चों, पहली बात आती है कि सर सेकंड लॉ की ज़रूरत क्या पड़ी। जैसे फर्स्ट लॉ जो था उसने हमें बोला था कि amount of heat transfer that is equal to होता है change in internal energy plus work done. Zeroth law ने टेम्परेचर के बारे में बता दिया। तो सेकंड लॉ की ऐसी क्या इंपॉर्टेंस थी कि हमने सेकंड लॉ डिफाइन किया। तो देखिए, अगर मैं इस क्वेरी का आंसर करूं तो कहानी कुछ ऐसे स्टार्ट होती है। जब फर्स्ट लॉ दिया गया था तो फर्स्ट लॉ में कुछ खामियां थी। क्या-क्या खामियां थी? एक तो बेटा खामी थी कि फर्स्ट लॉ से हमें डायरेक्शन ऑफ हीट के बारे में पता नहीं लग रहा था। जैसे मैं बोल रहा था अगर हीट ऐड हुई है तो ये चेंज होगा, अगर हीट रिमूव हुई है तो ये चेंज होगा, लेकिन कब ऐड होगी कब रिमूव होगी इसके बारे में हमें पचा, पता नहीं चल रहा था। तो एक तो डायरेक्शन ऑफ हीट के बारे में एक खामी थी जो कि Second Law of Thermodynamics से क्लियर हुई। दूसरी कमी क्या थी, जैसे हम फर्स्ट लॉ से बोल रहे थे amount of heat transfer that is equal to है change in internal energy plus work done. ठीक है, अगर change in internal energy zero है तो पूरी की पूरी हीट किस में कन्वर्ट हो जानी चाहिए, वर्क में। सही बात है ना। अगर मैं साइक्लिक प्रोसेस ले लूँ तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी तो स्टेट फंक्शन है, इस हिसाब से चेंज इन इंटरनल एनर्जी तो जीरो होगा। डैट मीन्स कंप्लीट हीट हमारी किस में कन्वर्ट हो जानी चाहिए, वर्क में। और अगर पूरी की पूरी हीट हमारी वर्क में कन्वर्ट हो रही है, ये ऐसी चीज़ें प्रैक्टिकली हमें प्रूफ नहीं होती, ऐसा प्रैक्टिकली नहीं मिलता कि कंप्लीट हीट वर्क में कन्वर्ट हो जाए। जैसे इसका एक मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। कार में आपने पेट्रोल फिल कराया, पेट्रोल को इग्नाइट किया, पेट्रोल जैसे ही जलने लगेगा तो उससे हीट प्रोड्यूस होगी, उस हीट से कार चलने लगेगी। क्या पूरी की पूरी हीट कार चलने में ही कंज्यूम होती है? अगर इस बात को सोचा जाए तो देखिए, जब कार चलती है तो उसके बॉडी पार्ट्स भी गर्म होते हैं, हालांकि गर्म होने की कोई ज़रूरत नहीं है लेकिन तब भी वो गर्म होते हैं। कुछ ना कुछ एग्जॉस्टिव गैसेस साइलेंसर से बाहर भी निकलती हैं, तो उन बॉडी पार्ट्स को गर्म करने में हीट कंज्यूम हुई। कुछ ना कुछ हीट जो है वो साइलेंसर से वैसे ही बाहर निकल गई।
कहने का मतलब क्या है, पूरी की पूरी हीट वर्क में कन्वर्ट नहीं होती, हीट का एक हिस्सा तो वर्क में कन्वर्ट हो गया, एक हिस्सा हीट की फॉर्म में ही निकल गया। अगर प्रैक्टिकल वर्ल्ड में इस बात को समझा जाए, आ रही बात समझ में? लेकिन फर्स्ट लॉ बोल रहा था कि अगर change in internal energy zero है तो हीट वर्क में बदल जाएगा, लेकिन प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं था। हीट वर्क में भी बदल रहा था और हीट हीट की फॉर्म में भी बाहर निकल रहा था, ठीक है। तो ये कुछ खामियां थी जो सेकंड लॉ से कवर की गई थी, तो इसलिए हमारे सेकंड लॉ की ज़रूरत पड़ी पहली बार। क्वेरी क्लियर? अब देखो, अब बात आती है सेकंड लॉ कहता क्या है। तो मैंने ये जो दो खामियां बताई हैं, एक तो डायरेक्शन वाली और एक हीट पूरी तरह वर्क में कन्वर्ट नहीं होता, इन दोनों खामियों को ही ये दूर करता है। तो देखिए सेकंड लॉ में अगर बच्चों मैं बातचीत करूं तो दो स्टेटमेंट हैं। एक तो केल्विन और प्लांक्स ने मिलकर स्टेटमेंट दिया था, ये दो साइंटिस्ट थे, ठीक है, ये हस्बैंड वाइफ नहीं है, दोनों अलग-अलग साइंटिस्ट हैं। इन दोनों ने मिलकर एक स्टेटमेंट दिया। और एक साइंटिस्ट हुए थे क्लॉसियस, एक क्लॉसियस ने स्टेटमेंट दिया था। इन दोनों स्टेटमेंट से ये दोनों खामियां खत्म हो गई थी, ठीक है। ये जो सेकंड लॉ ऑफ Thermodynamics में डायनेमिक्स है, ये बच्चों कंप्लीटली प्रैक्टिकल लॉ है, प्रैक्टिकल बातें करता है। हालांकि केमिस्ट्री में आप एंट्रोपी के हिसाब से पढ़ते हो, फिजिक्स में हम एंट्रोपी के हिसाब से नहीं पढ़ते हैं। यहाँ पर ये प्रैक्टिकल बातें करता है, जो भी है ना फर्स्ट लॉ में खामियां आई थी उनको दूर करता है। एक तो क्लॉसियस ने स्टेटमेंट दिया, क्लॉसियस ने क्या बोला कि heat always flow from higher temperature body to lower temperature body. Heat spontaneously always flow from higher temperature body to lower temperature body. If you want to flow the heat from lower temperature to higher temperature, then additional work is required. सीधी सी बात है, अपने आप तो हाई से लो टेम्परेचर पे ही जाएगी, अगर लो से हाई पे भेजना है तो अलग से काम करना पड़ेगा, एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। जैसे कि बातचीत करते हैं एसी की, मान लेते हैं इस रूम का टेम्परेचर अभी 30 डिग्री सेल्सियस है, बाहर का टेम्परेचर है सात चालीस, ठीक है। मैंने एसी ऑन किया, मैंने एसी में 20 का टेम्परेचर सेट कर दिया। कहने का मतलब क्या है, मुझे इस रूम का टेम्परेचर 20 करना है। अब बाहर का तो 40 है, अंदर का 30 है, तो हीट लो से हाई अपने आप तो नहीं जाएगी। एसी क्या करेगा, एसी एफर्ट्स लगाएगा। एसी एफर्ट्स कैसे लगा रहा है, इसको इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिल रही है। इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी के कारण एसी एफर्ट्स लगा रही है और लो टेम्परेचर से हीट निकाल के बाहर हाई टेम्परेचर में फेंक रही है। अपने आप लो से हाई नहीं जाएगा, अपने आप तो हाई से लो ही आएगा। लो से हाई अगर भेजना है तो एडिशनल वर्क करना होगा, ठीक है। तो डायरेक्शन ऑफ हीट क्या होती है, high temperature to low temperature, ये पता लगा। ये बात तो हमें पहले ही पता थी है, क्लॉसियस से पहले नहीं पता थी, क्लॉसियस ने बताई, अब सबको पता है, ठीक है। अगला देखो, केल्विन प्लांक के स्टेटमेंट के बारे में बातचीत कर लेते हैं। इन्होंने बोला कि एक ऐसा इंजन बनाना इम्पॉसिबल है जिसकी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो, जो हीट को कम्प्लीटली वर्क में कन्वर्ट कर दे। क्या बोला? जैसे मान लो हीट है, हीट को कम्प्लीटली हंड्रेड परसेंट वर्क में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता, hundred percent efficiency is not possible. और सही बात है, हंड्रेड परसेंट तो एफिशिएंसी नहीं होती है, ठीक है, कुछ ना कुछ कमी होती है efficiency. Hundred percent efficiency is not possible. Kelvin Planck ने इतना सा स्टेटमेंट दिया था। क्या बोला था कि पूरी की पूरी हीट को वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते, हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ये था बच्चों हमारे केल्विन प्लांक का स्टेटमेंट। तो यहाँ से ये बात भी क्लियर हो गई कि हीट पूरी तरह से वर्क में नहीं बदलता है, ये बात इन्होंने सीधा सीधा बोल दिया। दो स्टेटमेंट थे, दोनों ही प्रैक्टिकल हैं, दोनों ही बातें प्रूव्ड हैं और दोनों ही बातों को हम फील भी कर सकते हैं। हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर हीट ट्रांसफ़र होती है, ये बात हम अच्छे से फील कर सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। गर्मी और सर्दी लगती है हमें, ठीक है, ये बात भी हमें समझ में आती है। लॉसेज होते हैं, पेट्रोल की माइलेज ये नहीं है कि पूरी की पूरी आ जाए, कुछ ना कुछ हीट हीट की फॉर्म में ही बाहर निकल जाती है, इसलिए हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी पॉसिबल नहीं है, करेक्ट। ये तो हो गई बेटा Second Law of Thermodynamics की बात। आगे देखो, इसमें अगला टॉपिक आता है बच्चों हमारा Heat Engine. ये Heat Engine क्या चीज़ है, Heat Engine को समझने का ट्राई करते हैं। देखो यार, सीधी सी बात है, heat engine is a device that convert heat energy into mechanical work. क्या करता है Heat Engine? हीट एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट करता है, ठीक है। कहने का मतलब क्या है, जैसे हमने बेटा जो पेट्रोल इंजन है या जो डीजल इंजन है या सीएनजी इंजन है, ठीक है, या बेटा एयर फ्यूल इंजन है, एरोप्लेन में जो हम यूज में लेते हैं एयर फ्यूल इंजन है, ठीक है, ये सारे इंजन जो हैं ये सब हमारे Heat Engine होते हैं। इन सब में क्या होती है, जैसे ही फ्यूल डालते हैं, फ्यूल को इग्नाइट करते हैं, फ्यूल इग्नाइट करने पर हीट प्रोड्यूस होती है। इस हीट के कारण गाड़ी वर्क करती है, गाड़ी चलना स्टार्ट कर देती है। तो हीट एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट करने का जो डिवाइस है that is called heat engine. Petrol engine भी Heat Engine है, डीजल भी एक तरह से इग्नाइट होकर हीट ही प्रोड्यूस करता है, सीएनजी भी हीट प्रोड्यूस करती है और एयर फ्यूल भी हमारा हीट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अगर मैं इसके बारे में भी बातचीत करूं तो एयर फ्यूल भी हमारा क्या प्रोड्यूस करेगा, हीट।
ठीक है, तो ये सारे Heat Engine होते हैं जो क्या कर रहे हैं बेटा, हीट एनर्जी को वर्क में कन्वर्ट कर रहे हैं। ठीक है, देखो ये चीज़ें आप है ना मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, हमारा मेडिकल वालों का कोई काम नहीं है। पेट्रोल इंजन में क्या होता है, डीजल इंजन में क्या है, ट्रेन का इंजन क्या है, ठीक है, ये सारा कुछ इंजीनियरिंग में आता है। बस हमारे में तो Heat Engine है। Heat Engine क्या करता है, हीट एनर्जी को वर्क में कन्वर्ट करता है, बस इतनी सी बात है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन कहाँ पे आता है, आपसे पूछ लेता है बेटा एफिशिएंसी ऑफ Heat Engine. आपसे क्या पूछ लेता है, एफिशिएंसी ऑफ Heat Engine क्या होगी, ये आपसे पूछ लेता है। इस चीज़ को समझ लेते हैं एफिशिएंसी को हम कैसे लिखेंगे, एफिशिएंसी क्या होगी। देखो अगर मैं Heat Engine के कंस्ट्रक्शन की बातचीत करूं तो Heat Engine में क्या होता है बेटा, सबसे पहले तो मैं एक बेसिक डायग्राम बना लेता हूं, आपको बेसिक डायग्राम से समझा देता हूं। देखो ये बेसिक सा एक डायग्राम है, ये तो हो गया, एक तो होता है इसमें सोर्स, ठीक है, एक होता है बेटा वर्किंग एजेंट, ठीक है, जो भी वर्क कर रहा है, जैसे यहाँ पे Heat Engine ही लिख देता हूँ, और एक हो गया हमारा सिंक। सोर्स का मतलब क्या होता है, सोर्स का मतलब होता है हाई टेम्परेचर बॉडी। जैसे कि कार के हिसाब से समझाऊं तो एक हो गया फ्यूल टैंक जिसमें से हीट हमारी जा रही है, फ्यूल टैंक है, यहाँ से हीट ट्रांसफ़र हुई क्यू वन, हीट किसको चलेगी, इंजन के पास। इंजन में क्या है बेटा, बॉडी पार्ट्स हैं, जैसे पिस्टन लगे हुए हैं, ठीक है, जैसे ये हीट आई तो इसके कारण पिस्टन ने मूव करना चालू किया और गाड़ी आगे चलना स्टार्ट हो गई। सही है बात। तो बेटा यहाँ पर हीट ट्रांसफ़र हुई, हीट के कारण इंजन ने कुछ वर्क किया, लेकिन पूरी की पूरी हीट वर्क में कन्वर्ट नहीं होती, कुछ हीट का हीट की फॉर्म में लॉस हो जाता है। मतलब कि सिंक का मतलब होता है लोअर टेम्परेचर, that means बाहर की सराउंडिंग, साइलेंसर से हीट बाहर निकल गई क्यू टू, या अदर जगह लॉस हो गया। टोटल क्यू वन में से डब्लू तो वर्क हुआ और क्यू टू हीट हमारी बाहर चली गई। पूरी की पूरी हीट वर्क में कन्वर्ट नहीं होती। That Venn diagram is called Heat Engine. Clear? यहाँ पे डिफाइन होता है बच्चों efficiency, efficiency of Heat Engine. देखो यार, अगर एफिशिएंसी के बारे में बातचीत की जाए तो सीधी सी बात है, आउटपुट हमें क्या मिला बटे इनपुट, इस चीज़ को हम एफिशिएंसी बोलेंगे। अगर एक बेसिक से तरीके से समझा जाए एफिशिएंसी को, तो एफिशिएंसी को क्या बोलोगे आप, आउटपुट अपॉन इनपुट, राइट।
अगर मैं यहाँ पर बातचीत करूँ आउटपुट क्या है और इनपुट क्या है, इन बात को समझने का मैं ट्राई करूँ तो देखिए एकदम आसान है। आउटपुट तो क्या है, जितना गाड़ी चली, इनपुट क्या है, जितना पेट्रोल मैंने उसमें भरा। गाड़ी कितना चली, डब्लू के बराबर, पेट्रोल कितना भरा, जितनी हीट उसने प्रोड्यूस की, मतलब क्यू वन के बराबर। ये तो नुकसान हो रहा है क्यू टू का, तो जितना ज़्यादा चलेगी उतना ज़्यादा फायदेमंद है। तो सीधी सी बात है बेटा, एफिशिएंसी होगा output upon input, that means गाड़ी चली वो डिटरमाइन होगा डब्लू से, कितना फ्यूल मैंने भराया वो डिटरमाइन होगा कितना हीट उसमें डाली, मतलब कि क्यू वन से। तो एफिशिएंसी हो जाएगी डब्लू अपॉन क्यू वन। यहाँ पर डब्लू की वैल्यू को अगर लिखा जाए तो इसको बोल सकते हैं Q one minus Q two, correct. अगर ये वैल्यू सारी यहाँ पर आप डालोगे तो यहाँ से बनेगा efficiency Q one minus Q two upon Q two, यहाँ से ये फाइनली आएगा, सॉरी अपॉन क्यू वन, यहाँ से फाइनली आएगा efficiency one minus Q two upon, value of efficiency कितना होगा one minus Q two upon Q one. ये एकदम आसान सा तरीका है एफिशिएंसी निकालने का। कोई भी Heat Engine अगर हमें दिया हुआ है तो high temperature to low temperature पे हीट रिजेक्ट होता है और एक अमाउंट ऑफ वर्क परफॉर्म होता है। ओवरऑल एफिशिएंसी होती है one minus Q two upon Q one. Q two क्या है, लोअर टेम्परेचर, मतलब सिंक में जो हीट निकली है, क्यू वन जो सोर्स ने हीट ऐड की है। इस तरीके से याद रख सकते हैं। कैसा क्वेश्चन बनने वाला है वो भी हम डिस्कस करेंगे, पहले ये वाली बात समझ लो। क्लियर? सेकंड लॉ का स्टेटमेंट क्या है, सेकंड लॉ की ज़रूरत क्यों पड़ी, इसमें पहला टॉपिक है Heat Engine होते क्या है, Heat Engine की एफिशिएंसी क्या है। ये चारों बातें क्लियर। चलिए इसको लिख लो, फिर बातचीत करते हैं अगले टॉपिक की, that is Carnot engine. चले आगे, देखो बच्चों अगला हमारा टॉपिक है Carnot Engine. ये Carnot Engine हमें क्या बताता है, इसको समझने का ट्राई करते हैं। देखो कार्नोट साइंटिस्ट थे, इन्होंने एक ऐसे इंजन की साइकिल बनाई जिसको अगर फॉलो किया जाए तो उसमें हीट मैक्सिमम वर्क में कन्वर्ट होती है, मतलब कि एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है। इस बात को मैं आपको है ना एक सिंपल से तरीके से बताता हूँ। जैसे आपकी खुद की ऑटोमोबाइल कंपनी है, अच्छा फील कर सकते हो थोड़े टाइम के लिए, आप बहुत अमीर आदमी बन चुके हो और आपकी अपनी खुद की कार बनाने की कंपनी है, ठीक है, बढ़िया कार बना रहे हो आप। अब आपका टास्क है आपकी कार ज़्यादा बिकनी चाहिए। कब ज़्यादा कार बिकेगी? जितनी ज़्यादा माइलेज आपकी कार देगी उतनी ज़्यादा आपकी कार बिकेगी। सबको पैसा बचाना है, सीधी सी बात है। यहाँ पर जो कार है वो पंद्रह से बीस का एवरेज देती हैं, अगर आप तीस के एवरेज की कार बना दो तो सब आपकी कार को ही खरीदेंगे।
सही बात है। तो जितनी ज़्यादा माइलेज आपकी कार देने वाली है उतनी ज़्यादा कार आपकी बिकने वाली है। तो अब मुझे क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा हीट को वर्क में कन्वर्ट करना है। मतलब मुझे हीट के लिए ऐसी साइकिल्स को सेलेक्ट करना है, ऐसे ऑपरेशन को फॉलो कराना है जिससे अल्टीमेटली वर्क मैक्सिमम मिले। क्लियर? सेम कार्नोट ने किया था। कार्नोट जो साइंटिस्ट थे, इन्होंने एक साइकिल, एक ऑपरेशन प्रपोज किया। इन्होंने बोला कि हीट को अगर इस पैटर्न से चलाया जाए तो अल्टीमेटली वर्क डन मैक्सिमम होगा और गाड़ी की माइलेज काफ़ी ज़्यादा होगी। और अभी जितनी भी गाड़ी आती हैं, कार्नोट जो साइकिल थी हालांकि वो आइडियल है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, लेकिन उसके ही हिसाब से नई साइकिल बनाई गई जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल थी। रेफरेंस इसको ही लिया गया, इसलिए हम Carnot Engine और कार्नोट साइकिल पढ़ते हैं। क्या बोला बच्चों इन्होंने, ये वाली बात समझ लो, बस सुनने के लिए है कि ये वॉल्यूम और ये प्रेशर है। इन्होंने बोला कि मान लो फ्यूल अभी ए स्टेज पर है, मान लो फ्यूल अभी ए स्टेज पर है, इसको पहले आप आइसोथर्मली एक्सपेंड कराओ। क्या कराओ इसको, आइसोथर्मली एक्सपेंड कराओ। ए बी प्रोसेस में आइसोथर्मल एक्सपेंशन हुआ। जैसे मान लेते हैं ए का टेम्परेचर है टी वन, आइसोथर्मल है तो बी का भी क्या रहेगा, टी वन। फिर बोलते हैं ये इसको एडियाबैटिक एक्सपेंशन कराओ। अब इसको हमने एडियाबैटिक कराया तो टेम्परेचर में चेंज हो गया टी टू, तो बी सी हो गया हमारा एडियाबैटिक एक्सपेंशन, करेक्ट। फिर बोलते हैं बेटा ये इसको आइसोथर्मल कंप्रेस करो, ठीक है, मतलब कि अब इसको आइसोथर्मली कंप्रेस करके डी पर ले आते हैं। सी डी हो गया हमारा आइसोथर्मल कंप्रेशन, करेक्ट। फिर बोलते हैं ये इसको, अब इसको एडियाबैटिकली कंप्रेस करो। अल्टीमेटली क्लोज साइकिल आपको बनानी है। अब इसको एडियाबैटिक कंप्रेस किया और फाइनली हम उसी स्टेज पर पहुंच जाएंगे। अगर इस पैटर्न को फॉलो किया जाए तो इस वाले केस में जो वर्क डन होगा वो मैक्सिमम होगा। कैसे चलानी है बेटा इंजन को, पहले आइसोथर्मली हीट को चलाना है, फिर एडियाबैटिक चलाना है, फिर आइसोथर्मली कंप्रेस करना है, फिर एडियाबैटिक कंप्रेस करना है। देखो जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग करते हैं, जो इंजीनियरिंग करते हैं, उनके में ये बातें बहुत डिटेल में आती हैं। जैसे जिन्होंने इंजन के बारे में थोड़ा बहुत सुना होगा तो आपने सुना होगा फोर स्ट्रोक इंजन आते हैं, एक टू स्ट्रोक इंजन आते हैं। तो फोर स्ट्रोक का मतलब है चार साइकिल, टू स्ट्रोक का मतलब है दो स्टेप में साइकिल। जैसे फोर स्ट्रोक का मतलब है एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप और चार step, overall four stroke cycle.
टू स्ट्रोक का मतलब है ए से सीधा सी पहुंचेंगे, सी से फिर वापस सीधा ए पहुंचेंगे, मतलब और कहीं टर्निंग पॉइंट नहीं आएगा। वो होता है टू स्ट्रोक। जैसे पिस्टन एक बार गया आया गया आया, ये क्या हो गया, गया आया, दो, दो प्रोसेस, गया आया, दो और प्रोसेस, चार प्रोसेस में आप फाइनली ए पर पहुंच गए। ठीक है, तो पिस्टन का जो मूवमेंट है आपने देखा होगा ऑयल के जो ऐड आते हैं, तो ये बोलते हैं पिस्टन को कैसे चलाना है, isothermal expansion then adiabatic expansion. इस पैटर्न से चलाया जाए तो वर्क डन मैक्सिमम होगा, एफिशिएंसी मैक्सिमम होगी। ठीक है, बस आपको तो सुनना था, समझना था। ओवरऑल इन्होंने यहाँ से फॉर्मूला निकाला, efficiency that is equal to होता है one minus T two upon T one. या इसको अगर मैं कंपेयर करूं तो T two upon T one that is equal to होगा Q two upon Q one. T two upon T one that is equal to क्या होगा हमारा Q two upon Q one. यहाँ पर बेटा टी टू को तो हम बोल सकते हैं सिंक टेम्परेचर और टी वन को हम बोल सकते हैं बच्चों सोर्स टेम्परेचर। टी टू तो क्या है हमारा सिंक टेम्परेचर और टी वन है हमारा सोर्स टेम्परेचर। इस हिसाब से हम Carnot Engine को डिफाइन करते हैं। बात आ रही है समझ में? तो एफिशिएंसी होगी one minus T two upon T one. Overall हम इसे फाइनली पूरा निकाल सकते हैं। क्लियर? कोई डाउट यहाँ तक? अब बातचीत करेंगे कैसे क्वेश्चन हमारे बनने वाले हैं। बस कार्नोट की ये जो साइकिल थी, ये वैसे तो आइडियल साइकिल है ना, प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि आइसोथर्मल प्रोसेस यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाती। आइसोथर्मल पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। करेक्ट? अगर आइसोथर्मल प्रोसेस पॉसिबल होती तो ये पॉसिबल हो जाता, इसलिए इसको हम प्रैक्टिकली फॉलो नहीं कर पाते। बट इसकी जो एफिशिएंसी होती है वो मैक्सिमम होती है, पर हंड्रेड परसेंट तब भी नहीं होती। ठीक है, जनरली ऐसे बोला जाता है forty four to fifty five percent efficiency तक के इंजन आते हैं। ठीक है, मतलब आधी तो एनर्जी लॉस ही होती है, आधा तो पेट्रोल वेस्ट ही होता है। पहले ही एक तो गवर्नमेंट टैक्स लगाती है, ऊपर से फिर पेट्रोल वेस्ट भी हो जाता है। ठीक है, तो इफेक्टिव जो हमें आउटपुट मिल रहा है ना वो बहुत कम मिल पा रहा है। तो अभी बहुत ज़्यादा स्कोप भी है इसमें, इंजीनियरिंग के हिसाब से बोला जाए तो ऑटोमोबाइल सेक्शन में बहुत ज़्यादा स्कोप भी है, लेकिन अब तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल आना स्टार्ट हो गए हैं, तो वहाँ पर तो ऐसा कोई झंझट ही नहीं है, लॉस का भी कोई झंझट नहीं है, कोई पॉल्यूशन का भी झंझट नहीं है, तो वहाँ एफिशिएंसी अब बढ़ जाएगी। क्लियर? चलिए, तो T two upon T one which is equal to Q two upon Q one, right. ये हो गया हमारा Carnot Engine. Heat Engine के बारे में हमने बातचीत कर ही ली है, Carnot Engine हमने समझ लिया। अब चलो बेटा इन पर न्यूमेरिकल की बातचीत कर लेते हैं, कैसे न्यूमेरिकल हमारे यहाँ पर फ्रेम हो सकते हैं, कैसा क्वेश्चन हमारा इन पर आ सकता है। देखो बच्चों, वही सिंपल, मॉडरेट एंड डिफिकल्ट तीनों टाइप के न्यूमेरिकल हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। पहले सिंपल लेंगे, फिर थोड़ा सा डिफिकल्टी बढ़ाएंगे और फिर अल्टीमेट डिफिकल्ट। सिंपल न्यूमेरिकल कैसा है बेटा, लेट से sink temperature and source temperature आपको गिवन है, आपको बोला है बच्चों कि सोर्स का टेम्परेचर है 227 डिग्री सेल्सियस और सिंक टेम्परेचर है 27 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। टोटल जो मुझे बेटा यहाँ पर वर्क डन मिल रहा है डेट is equal to मिल रहा है four into ten to the power four joule, इतना वर्क डन मिला है। Determine first efficiency, second rejected heat, rejected heat का मतलब क्या हो गया Q2, और थर्ड एडेड हीट, हीट कितनी ऐड हुई है, एडेड हीट का मतलब क्या हो गया अपना। तीन क्वेश्चन है, एफिशिएंसी हमें निकालना है, रिजेक्टेड हीट कितना है वो निकालना है, हीट कितना ऐड हुआ है इसको निकालना है, टी वन टी टू और डब्ल्यू हमें दिया हुआ है, सॉल्व करो, कैसे करोगे, ठीक है, एकदम आसान सा है। टी वन टी टू और डब्ल्यू दिया हुआ है, क्या एफिशिएंसी है, कितना हीट रिजेक्ट हुआ है, कितना हीट ऐड हुआ है, इन तीनों पैरामीटर्स के बारे में हमें सोचना है। सोचो बच्चों, एकदम आसान सा कॉन्सेप्ट है, आ-, आसान सा क्वेश्चन है, बड़ी इजीली आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हो। देखो अगर मैं यहाँ पर बातचीत करूँ, बाकी मेरे साथ समझ लो, efficiency that is equal to होगा one minus T two upon T one, right. अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ बेटा ऑल टाइम टेम्परेचर केल्विन में लिखा जाएगा, तो यहाँ से आएगा efficiency that is equal to one minus T two कितना है ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन से अगर आप इसे ऐड करोगे तो ये आएगा थ्री हंड्रेड। टी वन को अगर आप यहाँ पर ऐड करोगे टू सेवेंटी थ्री तो ये आएगा five hundred, three by five हट गया, तो one minus three by five that is equal to आएगा टू बाई फाइव, जिसको परसेंटेज में लिखा जाए तो फोर्टी परसेंट। एफिशिएंसी कितना होगा फोर्टी परसेंट, ठीक है, पहली बात। अब आती है रिजेक्टेड हीट और एडेड हीट क्या होगी। अगर इनके बारे में बातचीत की जाए तो T two upon T one that is equal to होता है Q two upon Q one. अगर आप यहाँ पर चेक करोगे बच्चों टी टू, टी टू तो कितना है हमारा थ्री हंड्रेड, टी वन कितना है हमारा फाइव हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पर मुझे क्यू टू और क्यू वन निकालना है, तो ये रिलेशन मिल गया मुझे Q two upon Q one that is equal to आ गया थ्री बाई फाइव, करेक्ट। पहला समझ में आया, दूसरा समझ में आ रहा है Q two upon Q one, ये कितना आ जाएगा हमारा थ्री बाई फाइव। क्लियर है ये वाली बात। अब देखिए मुझे तो वैल्यू निकालनी है, डब्लू दिया हुआ है, डब्लू क्या होता है बेटा Q one minus Q two, या मैं ऐसे बोल दूँ W upon Q one that is equal to होगा एफिशिएंसी, वो है हमारा क्यू टू बाई फाइव, तो क्यू वन तो हो गया फाइव डब्लू बाई टू, इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आ गया बेटा five into four twenty upon two ten to the power five joule.
Q one आ गया, क्यू टू निकालना है तो ये क्या हो जाएगा Q two, three Q one by five, तो Q two that is equal to आ जाएगा three by five into ten to the power five आ गया। पहला क्वेश्चन Heat Engine पे कैसा है कि आपसे एफिशिएंसी पूछ ले, रिजेक्टेड हीट या एडेड हीट पूछ ले, कोई भी पैरामीटर के बारे में आपसे पूछ लिया जाए, बड़ी आसानी से आप निकाल सकते हो। बस एक एक पॉइंट हमारा क्लियर होना चाहिए। टी वन, टी टू और डब्ल्यू अगर हमें पता है तो हम सीधा सीधा लिख देंगे बेटा कि एफिशिएंसी क्या होगी, रिजेक्टेड हीट क्या होगा और एडेड हीट की वैल्यू हमारी क्या होगी। कोई डाउट हमारा यहाँ तक नहीं है, ठीक है। तो ये तो हो गया बेटा हमारा सीधा सा कॉन्सेप्ट। अगली बातचीत करते हैं। अगला देखो, नेक्स्ट न्यूमेरिकल ले लेते हैं। Let efficiency of Carnot engine is 50%। Efficiency कितनी है Carnot Engine की? 50% है, ठीक है। Now sink temperature is reduced to reduced by 50 degree Celsius, then efficiency of Carnot engine becomes 60%. Then determine source and source temperature ना, सीधा सीधा यहीं लिख देता हूँ। क्वेश्चन समझ लो, क्वेश्चन क्या है, आपको कोई भी एक Carnot Engine दिया हुआ है जिसकी स्टार्टिंग में एफिशिएंसी है 50%। अब सिंक के टेम्परेचर को 50 डिग्री सेल्सियस से मैं कम कर देता हूँ तो इंजन की एफिशिएंसी हो जाती है हमारी 60%। आपको बताना है बच्चों सोर्स टेम्परेचर क्या होगा। सोचो कैसे लिखोगे, वैल्यू ऑफ सोर्स टेम्परेचर आपको बतानी है कि अब सोर्स टेम्परेचर हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा। एकदम आसान है, सीधा सीधा लॉजिक सोचने का ट्राई करो कि क्या लॉजिक हमारा यहाँ पर लगने वाला है। एफिशिएंसी ऑफ Carnot Engine पहले 50% थी, अब 50 डिग्री सेल्सियस से मैंने सिंक टेम्परेचर को कम किया है तो एफिशिएंसी 60% हो गई है। वीडियो को पॉज करो और अपना सॉल्व करना स्टार्ट करो। बाकी मेरे साथ समझ लो बेटा सोर्स टेम्परेचर को कैसे निकाला जाएगा। देखो भाई, अगर मैं यहाँ पर बातचीत करूँ तो efficiency that is equal to होता है one minus T two upon T one.
कितनी है एफिशिएंसी? पचास परसेंट, मतलब कि हो गया one by two that is equal to one minus T two upon T one. यहाँ से आएगा हमारा T two upon T one that is equal to one by two, correct. अगर बच्चों मैं इसको सॉल्व भी करूँगा तो यहाँ से बन जाएगा T two that is equal to T one upon two. एक रिलेशन तो ये बन गया, ठीक है। अब दूसरे में हमें क्या बोला है, जब मैंने सिंक के टेम्परेचर को 50 से कम कर दिया तो एफिशिएंसी हो गई 60%, मतलब कि 60 by hundred that is one minus, अब ये कितना रह गया temperature, T two minus fifty upon T one, ठीक है। कोई ये बोले कि सर इसको केल्विन में क्यों नहीं बदला, बेटा इसको भी हमने केल्विन में बदल लिया तो डिफरेंस 50 का है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर इसको सॉल्व करूँगा T two minus fifty upon T one which is equal to आएगा अपना फोर्टी अपॉन हंड्रेड, राइट। बस आपको इसे सॉल्व करना है। इसको आप लिखोगे तो बच्चों ये आ गया आपका टू बाई फाइव, तो ये हो जाएगा five T two, five T two minus two fifty that is equal to twice of T one. Five T two minus two fifty equal to twice of T one. T one को in terms of T two लिखोगे तो टी वन कितना होता है, टू टी टू, तो five T two minus two fifty that will become four T two, so T two equal to आ गया हमारा टू फिफ्टी। आंसर यहाँ पर हमारा केल्विन में आएगा। टी टू मिल गया टू फिफ्टी केल्विन, अगर मैं टी वन की वैल्यू लिखूंगा तो T one become equal to five hundred kelvin, ठीक है। टी टू तो होगा टू फिफ्टी केल्विन और वैल्यू ऑफ टी वन हो जाएगी हमारी फाइव हंड्रेड केल्विन। एकदम आसान सा ये कॉन्सेप्ट है। इस तरीके से हम इस बात को समझ सकते हैं कि अगर मुझे कोई भी Carnot Engine दिया जाए तो उसकी एफिशिएंसी को किस तरीके से निकाला जाएगा, सोर्स टेम्परेचर वगैरह यहाँ पर क्या होगा, इसको हम सीधा सीधा लिख सकते हैं। क्लियर? चलिए, तो ये हो गए बेटा किस तरीके से न्यूमेरिकल हमारे बन सकते हैं। या तो डायरेक्टली पूछ सकता है, इस तरह से एफिशिएंसी में घटा बढ़ा कर पूछ सकता है। बस हमें अगर बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो हम इसे बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, हमें कहीं भी कैसी भी दिक्कत नहीं आने वाली। करेक्ट? चलो, तो ये हो गया हमारा Carnot Engine पर। अगली बातचीत करते हैं। अगला सेकंड लॉ में बेटा हम यूज में लेते हैं रेफ्रिजरेटर। अब समझने का ट्राई करते हैं रेफ्रिजरेटर को। रेफ्रिजरेटर हमारा क्या है? देखो बच्चों, अगर रेफ्रिजरेटर के बारे में बातचीत की जाए, फंक्शनिंग ऑफ रेफ्रिजरेटर को समझा जाए तो सीधा सा लॉजिक है, रेफ्रिजरेटर ठंडा करता है चीज़ों को, है ना। अरे बहुत बड़ी बात बता दी है तो है। <laughs> देखो, रेफ्रिजरेटर ठंडा करता है। कैसे ठंडा करता है कि उसका टेम्परेचर पहले से कम है और अपने टेम्परेचर को कम करता हुआ जाता है। और कम कैसे करेगा? जब अपने अंदर से हीट निकाल के बाहर फेंकता जाए, हीट निकलती जाएगी, टेम्परेचर कम होता जाएगा। सही बात है, ठीक है। तो अगर मैं रेफ्रिजरेटर का डायग्राम बनाता हूँ, वेन डायग्राम से इसको पहले समझा देता हूँ।
देखो अगर इसका डायग्राम बनाया जाए तो ये कुछ इस तरीके से है। ये तो वही हमारा सोर्स है, मतलब हाई टेम्परेचर। ये हमारा बेटा हो गया वर्किंग एजेंट, ठीक है, जो कि रेफ्रिजरेटर हो गया, और ये हो गया हमारा सिंक, मतलब कि लो टेम्परेचर। ये तो टी टू है और ये हमारा टी वन है, करेक्ट। अब देखो होता क्या है, रेफ्रिजरेटर पे हम वर्क करते हैं तब वो लो टेम्परेचर से हीट को हाई टेम्परेचर पे निकालता है। That means electricity से मैंने वर्क किया डब्लू, तो रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर पहले से कम है और उसने टेम्परेचर को कम करने के लिए हीट को निकाला। अल्टीमेटली बाहर कितनी हीट आ जाती है, क्यू वन। बता रही है समझ में? ये हो गया बेटा हमारा क्लॉसियस स्टेटमेंट। लो टेम्परेचर से हाई टेम्परेचर अगर हीट को फेंकना है तो एडिशनल वर्क करना पड़ेगा। ये वाली कहानी है। यहाँ पर हम वर्क परफॉर्म कर रहे हैं डब्लू, तो इसने क्यू टू हीट को बाहर निकाला। अल्टीमेटली बाहर मुझे कितनी हीट मिल जाती है, क्यू वन, जो कि वैलिड करेगा, वैलिडेट करेगा Q one equal to Q two plus W. ये वैलिडेट करेगा Q one that is equal to होगा हमारा क्यू टू प्लस डब्लू। आई बात समझ में नहीं आई? पहली बात तो एकदम आसान है कि यहाँ पर ये हीट निकला तो क्यू वन इक्वल टू होगा क्यू टू प्लस डब्लू। ये रेफ्रिजरेटर की फंक्शनिंग है। ये इलेक्ट्रिसिटी वर्क कर रही है, इतनी हीट निकल रही है तो क्यू वन निकल जाएगा। देखो एक क्वेश्चन पूछता हूँ, क्वेश्चन से और अच्छे से समझ में आएगा। जैसे मान लो बच्चों ये रूम है, ठीक है, इसे पूरा अच्छे से पैक कर रखा है, ना बाहर की हीट अंदर आ रही है ना अंदर की हीट बाहर जा रही है। अभी रूम का टेम्परेचर है थर्टी डिग्री सेल्सियस। रूम में बस एक फ्रिज रखा हुआ है। फ्रिज का गेट मैंने ओपन किया और फ्रिज को स्टार्ट कर दिया। गेट ओपन है फ्रिज का और फ्रिज को मैंने चालू कर दिया, तो रूम का टेम्परेचर बढ़ेगा, घटेगा और सेम रहेगा, ये आपको बताना है। इंक्रीज होगा टेम्परेचर, डिक्रीज होगा और सेम रहेगा, इसके बारे में आपको सोचना है, ठीक है। सोच के देखो क्या होगा, अपना आंसर अपने दिमाग में रख लो, फिर मैं इसका सॉल्यूशन बताता हूँ कि क्या होने वाला है। अगर सीधा सीधा सा सोचा जाए तो यार सर ऐसे फील तो ऐसी आती है कि फ्रिज तो ठंडा करना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में अगर इसका आंसर मैं बताऊं तो इसका आंसर है रूम का टेम्परेचर बढ़ेगा। क्यों बढ़ा टेम्परेचर, अब इसके सॉल्यूशन की बातचीत करते हैं। देखो यार, जैसे रूम में बाहर से ना तो कोई हीट आ रही है ना ही कोई हीट जा रही है, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी वर्क कर, कर रही है। इलेक्ट्रिसिटी ने वर्क किया डब्लू, इससे क्यू टू हीट फ्रिज ने निकाली तो फ्रिज का टेम्परेचर कम हुआ, लेकिन रूम में कितनी हीट आई फिर क्यू वन।
तो एक तो फ्रिज वाली हीट आई, प्लस इलेक्ट्रिसिटी जो वर्क कर रहा था वो भी हमारा किस में कन्वर्ट हो रहा है, हीट एनर्जी में। अल्टीमेटली जो रूम में हीट आ रही है वो बाहर की एक एडिशनल हीट और आ रही है जो कि इलेक्ट्रिसिटी थी, वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। तो रूम में हीट ज़्यादा इकट्ठी हो रही है, फ्रिज जो निकाल रहा है उतने से ही फ्रिज टेम्परेचर कम कर रहा है, प्लस और माइनस बराबर हो गया, लेकिन इलेक्ट्रिसिटी वाली हीट, जो इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी है वो हमारी हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, जिससे ओवरऑल रूम का टेम्परेचर बढ़ेगा। अब बात समझ में आई, इलेक्ट्रिसिटी ने वर्क किया, फ्रिज ने हीट निकाला, ओवरऑल बाहर इतनी हीट आ गई। अब देखिए यहाँ पर एक टर्म डिफाइन होती है जहाँ पर आपसे न्यूमेरिकल पूछ लेता है, वो होता है coefficient of performance. Coefficient of performance जिसको हम बोलते हैं बेटा बीटा। कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होगा, इस बात को समझने का ट्राई कर लेते हैं। सीधा सा यार कि कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस भी यही होता है कि कितना बेटर फ्रिज परफॉर्म कर रहा है, और कब कितना बेटर परफॉर्म करेगा, जब कम बिजली में ज़्यादा ठंडा करे। कौन सा फ्रिज बढ़िया है, जो कम बिजली में ज़्यादा ठंडा कर रहा है वो बढ़िया होगा। मतलब ज़्यादा ठंडा कैसे होगा, जब ज़्यादा हीट निकले। तो Q2 तो ज़्यादा होना चाहिए और वर्क हमें कम करना पड़े, ये होगा coefficient of performance. Beta equal to होता है हमारा Q2 upon W, that is called coefficient of performance, correct. आई बात समझ में नहीं आई? और एफिशिएंसी तो वही होती है यार, one minus Q two upon Q one which is equal to होगा one minus T two upon T. ठीक है, एफिशिएंसी में तो बहुत बड़ी कोई लर्निंग नहीं है। एफिशिएंसी तो वही होगी one minus T two upon T one या one minus Q two upon Q Q one. Coefficient of performance होता है हमारा क्यू टू अपॉन डब्ल्यू। आई बात समझ में? अगर इसको पूछ ले तो ये कैसे बोला, कब बेटर परफॉर्म करेगा, जितनी ज़्यादा हीट निकाल रहा है वर्क के रेस्पेक्ट में, करेक्ट। अब देखिए एक क्वेश्चन क्या होता है, आपको है ना नीटा वगैरह दे देता है, एफिशिएंसी दे देता है और बीटा आपसे पूछ लेता है, तो इनको आप रिलेट भी कर सकते हो अगर आप इनको रिलेट करना चाहो। देखो मैंने बोला beta that is equal to है क्यू टू अपॉन डब्ल्यू। अगर मैं डब्ल्यू को लिखता हूँ तो डब्ल्यू होता है बच्चों हमारा Q one minus Q two, ठीक है, सही बात है ना। अगर बेटा मैं यहाँ पर क्यू टू को नीचे लाता हूँ तो ये बनेगा one upon Q one upon Q two minus one, correct. आपने पढ़ा है एफिशिएंसी होता है one minus Q two upon Q one, that means Q two upon Q one की वैल्यू होगी वन माइनस एफिशिएंसी।
ठीक है, तो ये वैल्यू मैं यहाँ पर पुट कर देता हूँ, तो यहाँ से बनेगा beta that is equal to one upon one upon one minus efficiency minus one. तो वन माइनस एफिशिएंसी तो एलसीएम आ गया, इधर रहेगा one minus one plus efficiency, तो रिलेशन बनेगा one minus efficiency upon efficiency. अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए एफिशिएंसी दे दे और कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस पूछ ले, तो इन दोनों को भी हम रिलेट कर सकते हैं। इसमें भी कोई बहुत बड़ी लर्निंग नहीं है, बस हमें बेसिक कॉन्सेप्ट को यहाँ पर समझना है। बेसिक कॉन्सेप्ट हमारा है क्या है, तो रेफ्रिजरेटर की कहानी से इस बेसिक कॉन्सेप्ट को बड़ी आसानी से समझा जा सकता है। ये होगा बेटा beta that is equal to one minus efficiency upon efficiency. Is it clear? ठीक है, ये पूरा हमारा बेटा Second Law of Thermodynamics का कॉन्सेप्ट है, जहाँ पर हमने रेफ्रिजरेटर को समझा, जहाँ पर हमने Carnot Engine, Heat Engine के बारे में समझा, Second Law of Thermodynamics की बातचीत की कि इसका स्टेटमेंट क्या है। और ये एंटायर डिस्कशन हमारा Thermodynamics का डिस्कशन है, जहाँ हम तीन लॉज की बातचीत करते हैं, जीरोथ लॉ, फर्स्ट लॉ और सेकेंड लॉ। तो बच्चों आप Thermodynamics से रिलेटेड न्यूमेरिकल सब अटेम्प्ट करना और सारे न्यूमेरिकल आपके अटेम्प्ट हो जाएंगे, आपने एक एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझा है तो। क्लियर? तो एक एक चीज़ अच्छे से पढ़ो, अच्छे से समझो और न्यूमेरिकल अटेम्प्ट करो, ताकि हमारा इस चैप्टर में कॉन्फिडेंस एकदम हंड्रेड परसेंट हो। कैसा भी क्वेश्चन आ जाए इसका क्वेश्चन तो नहीं बचेगा। क्लियर? चलिए तो बच्चों आज के चैप्टर की विदाई यहीं से करते हैं, फिर स्टार्ट करेंगे हमारा नया chapter kinetic theory of gases. तो बने रहिए, देखते रहिए। Thank you for watching this video.